Hello beautiful souls, this is Saanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आज मैं आपके लिए कलेक्टिव रीडिंग लेकर आई हूँ। जनरली जब क्लाइंट्स मेरे पास आते हैं तो उनके दिमाग में एक सवाल बहुत ज़्यादा होता है, क्या हमारे पार्टनर को हमारी ज़रूरत भी है? क्या अब उनकी ज़िंदगी में हमारी जगह भी है? अगर ऐसे ही कुछ सवाल आपके मन में भी हैं तो आज की रीडिंग आपके लिए है। आज की रीडिंग का टॉपिक है, Kya Aapke Partner Ko Aapki Jarurat Hai। आज की रीडिंग एक कलेक्टिव रीडिंग रहने वाली है। बहुत सारी एनर्जीज निकल कर आएंगी। जो भी एनर्जीज आपके साथ रेजोनेट होंगी आप उन्हीं एनर्जीज को पिक कीजिएगा, बाकी एनर्जीज आप दूसरों के लिए रहने दीजिएगा। आप मेल हैं, फीमेल हैं, मैरिड हैं, अनमैरिड हैं, डिवोर्स्ड हैं, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में हैं, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में हैं, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हैं, या फिर अभी अभी आपका ब्रेकअप हुआ है, आज की रीडिंग डेफिनेटली आपके साथ रेजोनेट होगी। आज की रीडिंग में मैं किसी भी पर्टिकुलर ज़ोडिएक साइन का नाम नहीं लूंगी क्योंकि ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए है। सो, आइए जानते हैं, Kya Aapke Partner Ko Aapki Jarurat Hai? क्या वो आपको अपनी लाइफ में लाना चाहते हैं? Do they need you? आइए जानते हैं, Kya Aapke Partner Ko Aapki Jarurat Hai? आइए जानते हैं, Kya Aapke Partner Ko Aapki Jarurat Hai? आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है यहाँ पर, ओके, दो कार्ड्स निकल कर आए हैं। The hanged man का कार्ड है, द टेम्परेंस का कार्ड है यहाँ पर, the next card is the chariot का कार्ड है, the next card over here is eight of wands का कार्ड है। Okay, the next card over here is ten of pentacles का कार्ड है, the next card over here is eight of pentacles का कार्ड है, the next is nine six of pentacles का कार्ड है, the next card over here is two of wands का कार्ड है and bottom of the deck पर द हर्मिट का कार्ड है। मैं समझ पा रही हूँ कि ये सवाल आपके मन में क्यों आता है कि हमारे पार्टनर को हमारी ज़रूरत भी है या नहीं, क्योंकि आपके पार्टनर इस टाइम पर एक हैंग सिचुएशन में है। आपके पार्टनर ना आपके अकॉर्डिंग बिल्कुल भी रिएक्ट ही नहीं कर रहे हैं। आप चाहते हैं कि आपके पार्टनर एक्सप्रेसिव हों, वो बताएं कि वो आपसे कितनी मोहब्बत करते हैं, वो आपके साथ किस तरह से अपना फ्यूचर देखते हैं, देखते भी हैं कि नहीं देखते हैं, लेकिन आपके पार्टनर ना एक्सप्रेसिव बिल्कुल भी नहीं है, स्टेगनेटेड एनर्जीज के अंदर है। आपको ऐसा लग रहा है कि उनके अंदर ना बदलाव आ चुके हैं। अब आपके पार्टनर आपको लेकर एक अलग ही विचारधारा रखते हैं, ठीक है, आपको ऐसा लग रहा है, जिसकी वजह से आपके मन में ये सवाल बार-बार आता है।
हैंग सिचुएशन में आपके पार्टनर हैं, ये चीज़ आप एक्सेप्ट नहीं करते हैं। आपको ऐसा लगता है उनकी लाइफ के अंदर तो सब कुछ हैपनिंग चल रहा है, हमारी बारी में ही सिर्फ वो स्टेगनेंट पोजीशन में होते हैं। ऐसा नहीं है, आपके पार्टनर की लाइफ में एक्चुअली जो चीज़ें हैं वो स्टक हैं, ठीक है। एक तो आप बहुत ज़्यादा ओवर एनालाइज करते हैं, आपके पार्टनर जो कुछ कर रहे हैं या आप दोनों की ज़िंदगी में जो कुछ हो रहा है आप उसे एनालाइज करें, अच्छी बात है, लेकिन अगर आप उसी चीज़ को ओवर एनालाइज करेंगे ना, वो चीज़ आपके लिए बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। आपके इस रिलेशनशिप में आपके पार्टनर बैलेंस एस्टैब्लिश करना चाहते हैं, तो यहाँ सिर्फ ज़रूरत की बात नहीं है, यहाँ पर प्यार की बात भी है। ज़रूरत तो हम कहते हैं ना कि अपने सेल्फिश मोटिव्स के लिए आपके पार्टनर आपको अपने जीवन में चाहिए। ज़रूरत को तो हम इस तरह से डिफाइन करते हैं ना कि अपने सेल्फिश मोटिव्स के लिए आपके पार्टनर आपको अपने जीवन में लाना चाहते हैं, बट ऐसी कोई एनर्जी नहीं है। आपके पार्टनर प्यार की वजह से आपको अपने जीवन में लाना चाहते हैं। ज़रूरत उनकी ये है कि उन्हें ऐसा फील होता है कि आपके साथ ही उनकी सभी खुशियां एसोसिएटेड हैं, वो आप ही के साथ खुश रह सकते हैं, उनके जीवन के अंदर अबंडेंस आपके साथ आ सकती है, प्रॉस्पेरिटी आपके साथ आ सकती है, वो अपनी लाइफ की हर एक डिजायर को आपके साथ पूरा कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप ज़रूरत की बात करें तो इस वजह से आपके Partner Ko Aapki Jarurat Hai ताकि उनकी लाइफ के अंदर ओवरऑल अबंडेंस आ सके, ठीक है। तो ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है कि आपके Partner Ko Aapki Jarurat ही नहीं है। एक्चुअली चीजें आपके पार्टनर से बैलेंस नहीं हो पा रही हैं। आपके पार्टनर इस रिलेशनशिप के लिए बहुत ज्यादा डिटर्मिन्ड हैं, वो इस प्यार को सक्सेसफुल बनाना चाहते हैं। उन्होंने जो कुछ किया उस चीज के लिए उन्हें रिग्रेट है, लेकिन अब उस चीज को बदलें किस तरह से, टाइम फ्रेम में वापस जाकर तो चीजों को नहीं बदल सकते हैं, और टाइम फ्रेम में इतना ज्यादा आगे आ चुके हैं कि बहुत सारी चीजें बीच में हुई हैं, उन्हें झटके से कैसे बदलकर वो आपके पास आए, वो उस चीज के बैलेंसिंग वाली एनर्जीज में लगे हुए हैं कि जो ऑपोजिट एनर्जीज क्रिएट हो गई हैं उन्हें बैलेंस करके वो आपके पास वापस आ पाए। तो आपके Partner Ko Aapki Jarurat Hai क्योंकि आपके पार्टनर आपके साथ अपनी फैमिली बनाना चाहते हैं और वो इस चीज को धीरे-धीरे कर रहे हैं। उन्हें ऐसा लग रहा है पहले भी उन्होंने जल्दबाजी में अपनी लाइफ के फैसले लिए हैं और वो अटक गए हैं। अब ये चीज ना बहुत स्लो स्पीड से हो रही है। आपके Partner Ko Aapki Jarurat Hai ताकि वो अपनी जिंदगी को खुलकर जी पाए। वो आपके साथ अपनी फैमिली बनाना चाहते हैं, वो आपके साथ एक अच्छा घर परिवार बनाना चाहते हैं, लेकिन ये चाहत वो उसे मटेरियलाइज कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे वो उनकी करंट एनर्जीज पर डिपेंड करता है। लेकिन ये जो क्वेश्चन मार्क आपके दिमाग में आता है ना कि क्या हमारे Partner को हमारी ज़रूरत है भी या नहीं, तो डेफिनेटली आपकी ज़रूरत है। इन स्टक एनर्जीज में वो और किससे क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं? अगर आप भी इस सिचुएशन में अपने पार्टनर को नहीं समझेंगे तो कौन उन्हें समझेगा? वो आपसे एक्सपेक्टेशंस इसी वजह से तो लगाते हैं क्योंकि वो आपसे प्यार करते हैं, ठीक है।
आपके पार्टनर को ये चीज़ महसूस हो रही है कि बहुत सारी चीज़ें आप दोनों के रिश्ते में बहुत अचानक से हुई, ठीक है। आपके पार्टनर इन्फैचुएशन में आकर एक गलत फैसला बना चुके हैं, लेकिन वो आपसे जो मोहब्बत करते हैं ना वो दिल से है। ये चीज़ की रियलाइजेशन आपके पार्टनर को तब हुई है जब आपके पार्टनर आपसे दूर हो गए हैं, ठीक है। अब ये जो आप दोनों के बीच में कम्युनिकेशन नहीं हो पा रहा है, इस कम्युनिकेशन को आपके पार्टनर कभी भी स्टार्ट तो कर सकते हैं, लेकिन उसे मेंटेन करना भी तो जरूरी है। ये बात आपके पार्टनर समझते हैं, इस बात को आप समझने के लिए तैयार नहीं है। आपको ऐसा लगता है कि एक बार हमारे पार्टनर हमारे साथ कम्युनिकेट करें तभी हमें पता लगेगा ना कि हमारे पार्टनर हमसे प्यार करते हैं, तभी पता लगेगा कि उनकी लाइफ के अंदर हमारी कितनी इंपॉर्टेंस है। आपके पार्टनर इस तरह से आपके साथ कोई कम्युनिकेशन नहीं बनाने वाले हैं, क्योंकि आपके पार्टनर को ऐसा लगता है कि अगर वो आपके साथ कम्युनिकेशन बनाते हैं तो वो आपकी उम्मीदों को एक हवा देंगे और आपकी उम्मीदों को इस टाइम पर आपके पार्टनर पूरा नहीं कर सकते हैं, ये बात वो समझ पा रहे हैं। ओके, ये एनर्जीज हैं यहाँ पर। The next is eight of pentacles का कार्ड है। आपको तो अपने लेवल पर ऐसा लगता है कि आपके पार्टनर इस रिलेशनशिप को बस हवा में उड़ा रहे हैं, उन्हें इस रिश्ते से कोई मतलब नहीं है, बट अपने लेवल पर आपके पार्टनर इस रिलेशनशिप पर बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं। उन्हें आपकी ज़रूरत है तभी तो मेहनत कर रहे हैं, नहीं तो जो कुछ हो रहा है वो गो विद द फ्लो के साथ भी तो चल सकते हैं। आपके पार्टनर को आपकी सच में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। हर एक चीज़ को डीपली वो जानने की कोशिश कर रहे हैं, ये सब कुछ आप दोनों की ज़िंदगी में क्यों हुआ, क्या कारण थे कि आप दोनों एक दूसरे से अलग हो गए, कहाँ पर उनसे गलती हुई, कहाँ पर वो चीज़ों को संभाल सकते थे, वो हर एक चीज़ को बारीकी से जानने की कोशिश कर रहे हैं। और आपके पार्टनर यकीन मानिए जेनरसली वो इस रिलेशनशिप को बैलेंस में लेकर आना चाहते हैं। उन्हें पता है कि उन्होंने आपके साथ इनजस्टिस किया है, लेकिन इसे वो जस्टिस की एनर्जीज में चेंज करना चाह रहे हैं। अगर आपकी ज़रूरत है तभी उन्हें अपने कर्मा का ध्यान आ रहा है, नहीं तो जो हुआ चलो हुआ, कोई बात नहीं। लेकिन आज के टाइम पर अगर आपके पार्टनर इस रिलेशनशिप में बैलेंस एस्टैब्लिश करना चाह रहे हैं तो डेफिनेटली आपके पार्टनर आपसे प्यार भी करते हैं, उन्हें आपकी ज़रूरत भी है, वो आपके बिना नहीं रह सकते हैं, उनकी लाइफ में आप बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं। ये सारी एनर्जीज मैं यहाँ पर फील कर पा रही हूँ। आपके पार्टनर सिर्फ आपके सामने गलत इस वजह से साबित हो रहे हैं क्योंकि आपके पार्टनर चुप है, आपके पार्टनर कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं, लेकिन वो क्यों नहीं ले पा रहे हैं उसके पीछे भी बहुत सारे कारण हैं।
आपके पार्टनर आपसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, वो फ्यूचर देखते हैं आपके साथ अपना, ठीक है। आपके पार्टनर को ऐसा लगता है कि ये वक्त ज़रूर आएगा जब वो अपने आप को आपके सामने कंप्लीटली एक्सप्रेस करेंगे और इस रिश्ते को एक नई डायरेक्शन में लेकर जाएंगे, नई स्पार्क के साथ वो इस रिलेशनशिप को जी पाएंगे, ठीक है। आपके पार्टनर को एक अलग सी अट्रैक्शन आपकी तरफ को महसूस होती है, ओके। वो आपके ऑरा से बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस्ड हैं, तो आपके पार्टनर आपके बिना नहीं रह पा रहे हैं। अकेले में आपके पार्टनर आपके बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हैं, आपके बिना उन्हें अकेलापन महसूस होता है। वो इंट्रोस्पेक्शन की एनर्जीज में खुद की गलतियों को पहचानने की कोशिश कर रहे हैं। आपको ऐसा लग रहा होगा कि आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा मीन है, सिर्फ सेल्फ लव की एनर्जीज में ऑपरेट करना चाहते हैं। उन्हें ऐसा फील हो रहा है कि जब तक वो खुद के साथ न्याय नहीं कर पाएंगे ना, वो आपके साथ न्याय नहीं कर पाएंगे, तो इसलिए वो अपनी लाइफ को थोड़ा सा सॉर्ट आउट करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो अपने पार्टनर को एक पॉइंट पर गलत समझना पहले तो बंद कीजिए, ये चीज़ बहुत ज़रूरी है, ओके। ये एनर्जीज हैं यहाँ पर। आइए अब हम एक और डेक से देखते हैं, Kya Aapke Partner Ko Aapki Jarurat Hai? Kya Aapke Partner Ko Aapki Jarurat Hai? आइए जानते हैं, Kya Aapke Partner Ko Aapki Jarurat Hai? आइए जानते हैं, Kya Aapke Partner Ko Aapki Jarurat Hai? आइए देखते हैं, Kya Aapke Partner Ko Aapki Jarurat Hai? तो पहला कार्ड है पास्ट लाइफ का कार्ड है। The next card over here is suppression का कार्ड है। The next card over here is inner voice का कार्ड है। The next card is change का कार्ड है। The next card over here is ordinaries का कार्ड है। And bottom of the deck पर यहाँ पर लेटिंग गो का कार्ड है। देखिए, आपके पार्टनर को जब से आप उनसे अलग हुए हैं, ये महसूस होना शुरू हो गया है कि आपके पार्टनर का आपके साथ ना कोई पास्ट लाइफ कनेक्शन है। आप दोनों जन्मों जन्मों से एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, ऐसी फीलिंग आपके पार्टनर को आती है, ठीक है। आपके जो पार्टनर हैं वो इस कनेक्शन को अब लूज नहीं करना चाहते हैं। आपके पार्टनर को ऐसा लगता है कि आपके बिना वो बिल्कुल अधूरे हैं, ठीक है। इस वजह से भी उन्हें आपकी जरूरत है। वो अपनी जिंदगी को ना कंप्लीटली जीना चाहते हैं, इस अधूरेपन से, इस मिसिंग एलिमेंट के साथ वो अपनी लाइफ को नहीं जीना चाहते हैं। तो ये इस पास्ट लाइफ कनेक्शन को आपके पार्टनर अपनी लाइफ में लेकर आना चाहते हैं। आप ये सोच रहे होंगे कि अगर ऐसी ही बात है तो अपने आप को एक्सप्रेस क्यों नहीं करते हमारे पार्टनर। एक्चुअली अभी तक आपके पार्टनर इतनी सारी चीजें कर चुके हैं कि इमीडिएटली अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस कर पाना आपके पार्टनर के लिए मुमकिन नहीं। वो एक सप्रेशन की एनर्जीज में है और ये एनर्जी सिर्फ उनकी नहीं है, इस थर्ड पार्टी द्वारा भी ऐसी एनर्जी चैनलाइज होती है। आपके पार्टनर को अपने इमोशंस को दबाना पड़ रहा है।
आपके पार्टनर इस चीज़ की फेवर में नहीं है। आपके पार्टनर अपने आप को आपके सामने कंप्लीटली एक्सप्रेस करना चाहते हैं, लेकिन आसपास की सिचुएशन को देखकर उन्हें अपनी फीलिंग्स को सप्रेस करना पड़ रहा है। इस वजह से भी आपको लगता है कि आपके पार्टनर को आपकी अब कोई ज़रूरत नहीं है। आपके पार्टनर आज भी आपसे मोहब्बत करते हैं, नहीं तो अंदर ही अंदर वो इरिटेशन, वो फ्रस्ट्रेशन आपके पार्टनर को नहीं होनी चाहिए थी, वो यहाँ पर नजर आ रही है। ओके, यहाँ पर इनर वॉइस का कार्ड है। अपनी अंतरात्मा से पूछिए ये सवाल, जो सवाल आपके मन में चलता है ना, वो अपनी इंट्यूशन से पूछिए। आपके पार्टनर ना अपनी सोल से ये मैसेज आप तक देने में सक्षम है कि वो आपसे कितनी मोहब्बत करते हैं। आपके पार्टनर इंट्यूटिव लेवल पर आपसे कनेक्ट करते हैं, ठीक है। आपकी इंट्यूशन आपको इस चीज का जवाब देगी कि आपके पार्टनर को आपकी कितनी ज्यादा जरूरत है और वो आपके बिना नहीं रह सकते। आपके इस रिलेशनशिप में जो चेंज आया है, जो एक नेगेटिव चेंज आया है, इसके लिए सिर्फ आपके पार्टनर रिस्पॉन्सिबल नहीं है। उनके आसपास एक थर्ड पार्टी एनर्जी है जिसकी वजह से आपके पार्टनर आपके सामने एक विलन साबित हो गए हैं। इस वजह से ही आपको लगता है कि आपके पार्टनर को आपकी जरूरत नहीं है, लेकिन इस चेंज को अभी तक आपके पार्टनर एक्सेप्ट नहीं कर पाए हैं। अगर उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया होता तो उनकी सिचुएशन खुद में इतनी पेनफुल होती ही ना। ये जो पेनफुल सिचुएशन आज आपके पार्टनर विटनेस कर रहे हैं ना, ये इस चीज का सबसे बड़ा प्रूफ है कि आपके पार्टनर को आपकी जरूरत है। वो दूर रहकर भी कभी आपसे दूर हो ही नहीं पाए। आपके पार्टनर और आपके बीच में फिजिकल डिस्टेंस जरूर हो सकता है, लेकिन आत्मिक तौर पर आज भी आपके पार्टनर आपसे कनेक्ट करते हैं। आपको कहीं ना कहीं आपके पार्टनर के नाम के इनिशियल्स नजर आते होंगे। आपको ये नजर आता होगा कि जो आप दोनों का डेट ऑफ बर्थ है उसके रिगार्ड में कोई एंजल नंबर आपको नजर आता होगा, या फिर वो नंबर नजर आता होगा जब आप दोनों एक दूसरे से मिले थे, ठीक है। तो वो एक कनेक्शन है आप दोनों के बीच में। तो अगर आपके पार्टनर ने वो कनेक्शन हटा दिया होता, अपनी तरफ से उनके ऐसे कोई वाइब्स ही ना आती, तब तो आप मान सकते थे कि आपके पार्टनर को अब आपकी कोई ज़रूरत नहीं है। बट यहाँ पर ज़रूरत का सवाल ही पैदा नहीं होता है, यहाँ पर प्यार है, ठीक है, और प्यार के बिना इंसान नहीं रह सकता है। वही चीज़, वही एम्प्टीनेस आज आपके पार्टनर की लाइफ के अंदर है। ओके, यहाँ पर लेटिंग गो की एनर्जीज है। आपको ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर ने इस रिश्ते को let go कर दिया, आपको let go कर दिया, पर सच ये है कि ना तो वो इस रिश्ते को let go कर पाया, ना वो आपको let go कर पाए हैं। वो इस रिश्ते को आपके साथ जीना चाह रहे हैं, वो इस रिश्ते को भुलाना नहीं चाहते हैं, वो इस रिश्ते को और ज़्यादा मजबूत करना चाहते हैं। आपके पार्टनर को आपकी हंड्रेड परसेंट ज़रूरत है।
अब सवाल यही उठता है कि फिर एक्सप्रेस क्यों नहीं करते हैं। ये जानने के लिए आपको अपने पार्टनर की पर्सनल ब्लॉकेजेस जाननी चाहिए। आपको इस सवाल का जवाब मिल जाएगा। आपके पार्टनर की लाइफ के अंदर ना और भी बहुत सारी चीजें हो रही हैं जो शायद आप उतने अच्छे तरीके से समझ नहीं पा रहे हैं। इसके लिए आपको अपने पार्टनर के लिए ना एक पर्सनल रीडिंग लेनी चाहिए। उसमें आप चेक कीजिए कि आपके पार्टनर की ऐसी क्या ब्लॉकेजेस हैं जहां पर एक्सप्रेशन जीरो होता चला गया। क्या ऐसा हो गया आपके पार्टनर की लाइफ में कि उनकी एनर्जीज इतनी लिमिटेड हो गई। ये जानने के बाद आप अपने पार्टनर के लिए कोई हीलिंग का प्रोसेस या फिर कोई रेमेडी गो थ्रू कर सकते हैं। अगर आप मेरे साथ ये रीडिंग बुक करना चाहते हैं तो आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू अपनी रीडिंग बुक कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। ओके, सो आइए अब हम जानते हैं कि यूनिवर्स आपको आपके इस रिश्ते के लिए क्या मैसेज देना चाहते हैं, यूनिवर्स आपको क्या गाइडेंस देना चाहते हैं। अगर आपके पार्टनर की तरफ से भी कोई मैसेज होगा तो वो इसमें ज़रूर निकल कर आएगा। पहली चीज़ ये है कि यूनिवर्स आपको ये कहना चाहते हैं कि अपने पार्टनर को क्रिटिसाइज करना बंद कीजिए। अगर आप अपने पार्टनर को क्रिटिसाइज करते जाएंगे तो आपको सिर्फ अनहैप्पीनेस ही मिलेगी, आपको दुख ही होगा। ठीक है, अपने प्यार को समझने की कोशिश कीजिए, आपको इस रिश्ते को ट्रांसफॉर्म करने का मौका मिल रहा है। ओके, ईश्वर आपसे ये कहना चाहते हैं कि जो कुछ आप दोनों के बीच में हुआ वो पास्ट की एनर्जीज है, उसे रिलीज कर दीजिए, तभी नई पॉसिबिलिटीज को आप देख पाएंगे। एक नया पाथ आपके इस रिश्ते के लिए आपके पास अवेलेबल है। फेथ रखते हुए उस पाथ पर आगे बढ़ना शुरू कर दीजिए। ये आपके पार्टनर का मैसेज है आपके लिए कि वो दिन रात आपके बारे में सोचते रहते हैं। जब वो आपके बारे में सोचते हैं तभी उन्हें बहुत ज़्यादा अपनी लाइफ में स्ट्रेंथ फील होती है। वो आपसे बहुत मोहब्बत करते हैं। ओके, और जानते हैं डिवाइन आपसे ये कहना चाहते हैं कि जो ये लाइफ है ना, इसमें साइकिल्स चलते हैं और हर साइकिल कॉन्स्टेंटली चेंज होता जा रहा है। अगर आप इस चेंज को रेजिस्ट करेंगे तो नेचुरल फ्लो है ना जो लाइफ का, वो खराब हो जाएगा। इसलिए आपको फ्लो के साथ आगे बढ़ना होगा। फ्लो के साथ आगे बढ़ने का मतलब ये है कि अगर आपके सामने चुनौतियां आ रही हैं तो उन चुनौतियों को आपको सामना करना है, उनसे पीछे नहीं हट जाना है, उनसे डर के पीछे नहीं हटना है, नहीं तो आप उस साइकिल में एक हिंड्रेंस क्रिएट कर रहे हैं। आपका भी तो अपना एक रोल है ना आपके पार्टनर की लाइफ में, वो रोल आपको अदा करना होगा। Okay, the next is divine आपसे ये कहना चाहते हैं कि आपको ग्रैटिट्यूड शो करना चाहिए, क्योंकि अगर आप ग्रैटिट्यूड की एनर्जीज में रहेंगे तो आपको गाइडेंस ज्यादा समझ आएगी। आप अपने पार्टनर को डिजर्व करते हैं, आपके पार्टनर आपके प्यार को डिजर्व करते हैं। आप ये चीज बिल्कुल मत समझिए कि आप एक गलत पर्सन के साथ हैं। ओके, और जानते हैं डिवाइन आपसे ये कहना चाहते हैं कि अपने प्यार पर यकीन रखिए। ये ट्रांसफॉर्मेशन हुई है, किसी कारण से हुई है। आपका प्यार दोबारा से आपके पार्टनर को ट्रांसफॉर्म कर सकता है, ठीक है, पर विश्वास होना बहुत जरूरी है। अगर आपको आपके पार्टनर पर विश्वास ही नहीं है तो ये ट्रांसफॉर्मेशन आप किस तरह से लेकर आएंगे। आपके इस रिलेशनशिप में आप दोनों एक दूसरे के साथ और ज़्यादा कनेक्ट हो गए हैं। डिस्टेंस ने आप दोनों को और ज़्यादा कनेक्ट कर दिया है। अपने प्यार पर यकीन रखिए और इस रिलेशनशिप के लिए एक पॉजिटिव ट्रांसफॉर्मेशन लेकर आइए। अपने पार्टनर को माफ़ कर दीजिए। जो कुछ भी हुआ वो किसी सर्कमस्टांसेस के अंडर हुआ है। अगर आप अपने पार्टनर को माफ़ नहीं करेंगे तो आप अपनी एनर्जी, अपने प्यार को वेस्ट करते चले जाएंगे। बड़ा सोचिए, वो बड़ी चीज रियलिटी जरूर बनेगी, क्योंकि उस रियलिटी तक पहुंचने के लिए आपको रास्ता दिखाया जाएगा। ओके, सो आई होप आज की रीडिंग से आपको बहुत सारी चीजों को लेकर क्लैरिटी मिली होगी। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा ये रीडिंग आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। हो सकता है किसी को अपनी लाइफ को लेकर, अपने रिलेशनशिप्स को लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके। So do share my video also. अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे व्हाट्सएप के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू बुक कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। So thanks for watching, see you soon.